दोस्तों, Delhi में BJP कार्यालय में घुसकर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे BJP के प्रवक्ता जीवीएल नरसिम्हा पर जूता फेंकने वाले शक्ति भार्गव के बारे में कई चौंकाने वाली जानकारियां सामने आई है। शक्ति भार्गव बेनामी संपत्ति और अघोषित आय से जुड़ी आयकर विभाग की जांच का सामना कर रहे हैं। बताया जा रहा है कि शक्ति भार्गव ने तीन बंगले खरीदे थे। इसके लिए उसने अपने खाते से साढ़े ग्यारह करोड़ रुपए का भुगतान भी किया था। ये बंगले शक्ति भार्गव ने अपनी पत्नी, बच्चे व रिश्तेदार के नाम पर खरीदे थे। आयकर सूत्रों का कहना है कि 2018 में तीन दिन तक चले सर्च ऑपरेशन के दौरान शक्ति भार्गव के ठिकानों से 28 लाख रुपए कैश और 50 लाख रुपए की jewellery बरामद की थी। इसके साथ ही पूछताछ में शक्ति भार्गव ने 10 करोड़ से ज्यादा रकम की कमाई का स्रोत भी नहीं बताया था। इसके अलावा शक्ति भार्गव की कई कंपनियों के बारे में भी पता चला था। आयकर विभाग को जांच में पता चला था कि भार्गव से जुड़ी आठ कंपनियों की जानकारी आयकर विभाग या दूसरी सरकारी एजेंसियों को नहीं दी गई थी, यानी गुपचुप तरीके से ऐसी कंपनियां चलाई जा रही थी जिसका संबंध शक्ति भार्गव से था। यह जानकारी भी सामने आई कि शक्ति भार्गव ने जो तीन बंगले खरीदे थे, उस संबंध में भार्गव के परिजनों ने ही उसके खिलाफ प्रताड़ना का केस दर्ज कराया था। इसके साथ ही शक्ति भार्गव ने सुप्रीम कोर्ट में केंद्र सरकार के खिलाफ एक याचिका भी दायर की थी, जिसे रद्द करते हुए कोर्ट ने सीबीआई को शक्ति भार्गव के खिलाफ केस दर्ज कर जांच करने के आदेश दिए थे। दोस्तों, शक्ति भार्गव के खिलाफ ये तमाम गंभीर आरोप इसलिए भी चौंकाते हैं क्योंकि उनके फेसबुक प्रोफाइल में जिस तरह की जानकारी मिली है उसमें वो खुद को एक विसिल ब्लोअर बता रहे हैं। साथ ही सरकार की नीतियों को लेकर भी उन्होंने अपनी नाराजगी जाहिर की थी, यानी सरकार की आलोचना करने वाला शक्ति भार्गव खुद आयकर विभाग की जांच का सामना कर रहा है।
दोस्तों, Special Khabar देश दुनिया की ताज़ा तरीन और एक्सक्लूसिव डेवलपमेंट को सबसे पहले आप तक पहुंचाता है। इसलिए अपडेट न्यूज़ के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें।